नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है pmc hindi की स्वाध्याय सीरीज में। फ्रेंड्स, स्वाध्याय में आज हम आपके लिए क्या लेकर आए हैं? आज जो बुक लेकर आए हैं फ्रेंड्स, उसका नाम है MANY LIVES MANY MASTERS। ये बुक एक ग्राउंड ब्रेकिंग बुक है और ये डॉक्टर ब्रायन वीज द्वारा लिखी गई है। आइए आज इस बुक के बारे में कुछ जानते हैं। So friends, doctor Brian Weiss ने कई किताबें लिखी हैं और ये पास्ट लाइफ रिग्रेशन से कंसर्न है मोस्टली बुक्स। एक तो जो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ वो है MANY LIVES MANY MASTERS। उसके अलावा डॉक्टर ब्रायन वीज ने uh, और भी बुक्स लिखी हैं, जैसे मिरेकल्स हैपन, जैसे ओनली लव इज़ रियल, जैसे मैसेजेस फ्रॉम द मास्टर्स। एक एक बुक बहुत खूबसूरत है फ्रेंड्स। डॉक्टर वाइज की विजडम इन बुक्स के थ्रू शाइन करती है। उनके शब्दों में, उनके एक्ट्स में उनकी विजडम चमक कर आती है। सो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं इस किताब में वो हमें क्या बताते हैं। ये किताब है फ्रेंड्स, इस जो किताब की जो नायिका जिसको हम बोल सकते हैं, प्रोटैगनिस्ट बोल सकते हैं, वो है कैथरीन। कैथरीन एक 27 ईयर ओल्ड वुमन है और वो बहुत अट्रैक्टिव यंग वुमन है, लेकिन उसके जीवन में तकलीफों का अंत ही नहीं होता। ऐसा कौन सा डर है जो कैथरीन को नहीं है? पानी से डर, हाइट्स का डर, दवाई लेते टाइम चोकिंग होने का डर, अकेले रहने का डर, सोने का डर, नाइटमेयर्स का डर। कैथरीन का जीवन इन डरों से पूरी तरह से घिरा हुआ है और 27 साल की उम्र में, मात्र 27 इयर्स की एज में, वो इमोशनली हैंडीकैप्ड पर्सन है। वो अपनी लाइफ को ठीक से लीड नहीं कर पा रही है और उसकी प्रॉब्लम्स दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। लेकिन उसकी लाइफ में, जैसे एक मसीहा आता है आपकी लाइफ में, उसकी लाइफ में जो जिस मसीहा ने उसको सही दिशा दिखाई उसका नाम था डॉक्टर एड। डॉक्टर एड एक पीडियाट्रिशियन थे और वो छोटे बच्चों के जो डॉक्टर होते हैं और पीडियाट्रिक्स में वो काम करते थे और साथ में कैथरीन ने उनको कभी-कभी अपनी प्रॉब्लम्स उनके साथ शेयर करी थी। सो कैथरीन को वो हमेशा बोलते थे कि तुम डॉक्टर वाइज के पास जाओ, गो टू डॉक्टर वाइज। एक दो लोगों ने और भी कहा डॉक्टर वाइज के पास जाओ, अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस करो। So she ends up going to doctor Weiss, she takes an appointment और वो डॉक्टर वाइज के पास पहुंच जाती हैं। डॉक्टर वाइज कन्वेंशनल तरीके से उसके साथ काम करना स्टार्ट करते हैं। डॉक्टर वाइस के बारे में फ्रेंड्स आपको ये बताऊँ, उनकी बहुत ज़बरदस्त प्रैक्टिस थी एंड uh, वो एक साइकाइट्रिस्ट थे, साथ में वो हिप्नोसिस भी करते थे अगर ज़रूरत पड़ती थी तो। सो डॉक्टर वाइज का थ्राइविंग करियर था और कैथरीन उनके लाइफ में आई। और फ्रेंड्स, क्या हमारी लाइफ में कोई बिना किसी कारण के आता है? नहीं। कैथरीन वो पेशेंट थी जिसने उनकी जीवन को बदलना था, उनके जीवन की दिशा को बदलना था। सो फ्रेंड्स, कैथरीन उनको अपनी बहुत सारी प्रॉब्लम्स बताती है और वो जो कन्वेंशनल तरीका होता है, जो कन्वेंशनल मेथड्स होते हैं, वो कैथरीन पर यूज़ करते हैं वो। सो, उनको लगता है कैथरीन की सभी प्रॉब्लम्स उसके पास्ट में है, उसके चाइल्डहुड में है। तो उनको ये बड़ी हैरानी की बात लगती है कि कैथरीन को अपने पास्ट के बारे में कुछ खास याद नहीं है। कैथरीन को सिर्फ दो चार मोटे मोटे इंसिडेंट्स याद हैं, जैसे कि उसको याद है कि वो पाँच साल की उम्र में किसी ने उसको पूल में धक्का दिया था और वो उसको उसका सांस घुटने लग गया था, उसका दम घुटने लग गया था, तो उसको वो चोकिंग वाली फीलिंग याद है। और उसको बहुत ज़्यादा इंसिडेंट्स अपनी लाइफ के याद नहीं हैं। सो डॉक्टर वाइज उसको हिप्नोसिस करते हैं और क्योंकि बहुत समय तक कन्वेंशनल थेरेपी ने काम नहीं किया, डॉक्टर वाइज ने सोचा कि हिप्नोसिस को टर्न करते हैं। हिप्नोसिस एक बहुत सफल तरीका है अपनी हमारी पास्ट लाइफ, हमारी पास्ट की मेमोरीज को एक्सकेवेट करने में। सो डॉक्टर वाइज उसको हिप्नोसिस में लेकर जाते हैं फ्रेंड्स, और वो क्या पाते हैं कि सबसे पहले तो कैथरीन देखती है कि वो पाँच साल की उम्र में किसी ने उसको धक्का दिया पानी में और उसका दम घुटने लग जाता है। सबसे पहली चीज़ तो वो ये देखती है। और उसको डॉक्टर वाइज और उसको पीछे लेकर जाते हैं, वो एज थ्री पर उसको इंसिडेंट याद आता है जब उसके फादर ने उसको सेक्सुअली गलत तरीके से टच किया था। ये मेमोरी उसको बिल्कुल याद नहीं है। उसने कम उसने कंप्लीटली स्क्रीन कर लिया है इस मेमोरी को। इसको बोलते हैं फ्रेंड्स स्क्रीन कर लेना मेमोरी, मतलब उसको बिल्कुल याद नहीं है कि ये इंसिडेंट उसके साथ हुआ था और फिर उसके फादर ने उसके मुंह पर हाथ रखा था, वो ड्रंक थे उस समय, and he touched her inappropriately. और उसके बाद वो you know उन्होंने उसको कहीं वो शोर ना मचाया, उसने उन्होंने उस तीन साल के छोटे से बच्चे के मुंह को खूब अच्छे से दबाया और वो उसको सांस नहीं आ, आ रहा था उस इंसिडेंट से। सो, ये उसको याद आया जब डॉक्टर के काउच पर, वो डॉक्टर के क्लिनिक में काउच पे थी और उसको ये पूरी मेमोरी uh, सारी याद आई और वो उसी काउच पर उसी मेमोरी को रिलिव करने लग गई और रोने लग गई। सो, जब वो हिप्नोसिस से बाहर आती है तो डॉक्टर उसको समझाते हैं कि ये इंसिडेंट हुआ था, और तो उसको कई बातें समझ आती हैं कि उसकी रिलेशनशिप उसके फादर के साथ इतनी ट्रबल्ड क्यों है, वो क्यों इससे उससे इतना चिढ़ते हैं, वो क्यों इससे उतना दूर रहते हैं। उसको ये एक नई अंडरस्टैंडिंग मिली और उसने उसको अपनी अंडरस्टैंडिंग में इंटीग्रेट कर लिया, एकदम एक साथ समाविष्ट कर लिया। तो फ्रेंड्स डॉक्टर वाइज काफ़ी खुश थे कि आ, हाँ शायद कैथरीन की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन मिल गया होगा। लेकिन वो बहुत सरप्राइज होते हैं जब उनको ये पता चलता है कि कैथरीन के सिम्टम्स में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आया।
पहले के जैसे ही उसके सिम्टम्स ऑलमोस्ट सेम थे। तो ये डॉक्टर वाइस के लिए काफ़ी शॉकिंग था और वो ऐसा उनको लग रहा था कि वो एक वॉल को हिट कर चुके हैं, अब कुछ ऐसा लग रहा था डेड एंड पे जैसे पहुंच गए, आगे क्या है कुछ रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन क्या हमारी लाइफ के डेड एंड्स फ्रेंड्स वो वो मोड़ नहीं होते जहाँ पर कि हम आ, हाँ जहाँ से मैजिक शुरू होता है, मुझे ऐसा लगता है। सो, ऐसा ही हुआ। डॉक्टर डॉक्टर वाइज ने कैथरीन को बोला कि अपने हिप्नोसिस में बोला कि तुम उस टाइम में जाओ जब से तुम्हारी प्रॉब्लम्स शुरू हुई हैं, go back in time. So Catherine Catherine जो है हिप्नोस हिप्नोसिस स्टेट में अपनी एक पास्ट लाइफ में चली जाती है, जिसमें वो एक वुमन थी by the name of Aronda. उसको अपने क्लोथ्स दिखाई देते, जैसे बोरी का मटेरियल होता है, सैक का मटेरियल होता है, उस मटेरियल से उसके क्लोथ्स बने हुए थे। सो डॉक्टर काफ़ी हैरान हो रहे थे कि इसको क्या हेलुसिनेट कर रही है, क्या क्या इसको क्या हो रहा है, ये इमेजिन कर रही है, क्या कर रही है। पर वो इतनी डिटेल में उसने डॉक्टर वाइज को वो पूरी इंसिडेंट बताया जिसमें कि उसने वो सैक वाले कपड़े पहने हुए थे और उस इमीडिएटली उसको एक बच्चा दिखाई देता है जो कि उसका बच्चा था, और उस बच्चे को देखते ही वो कहते हैं अरे ये तो रेशल है, रेशल उसकी इस जन्म की भतीजी है, करंट करंट लाइफ टाइम की भतीजी है। सो डॉक्टर वाइज के लिए बहुत शॉकिंग था क्योंकि उनको उनके पास कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन नहीं था कि ये हो क्या रहा है। सो, उसके बाद उस लाइफ टाइम में वो देखते हैं कि एरोंडा जो है वो एक गांव में फ्लड आ जाता है और एरोंडा उसमें उस बाढ़ में डूबकर मर जाती है, उसका बच्चा भी उससे अलग हो जाता है और उसके बाद वो एक उस बाढ़ में डूबने के बाद वो एक बहुत पीसफुल स्टेट में पहुंच जाती है, जैसा कि हमने कई नियर डेथ एक्सपीरियंसेस में देखा है। सो डॉक्टर वाइज को थोड़ा हैरान थे, परेशान थे कि ये हो क्या रहा है, ये इसकी मेमोरी तो बहुत ऐसे प्रिसाइज लग रही है। कार्ल यूंग फ्रेंड्स एक साइको एनालिस्ट थे और उन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया है जिसको हम बोलते हैं कलेक्टिव अनकॉन्शियस। हम सभी का अनकॉन्शियस मिला जुला एक बहुत बड़ा पूल, जिसमें से क्या उनको लगता है क्या इसने उस पूल के अंदर टैप कर लिया है, लेकिन कलेक्टिव अनकॉन्शियस के हिसाब से तो इसकी मेमोरीज बहुत स्पेसिफिक हैं, स्पेसिफिकली अपनी बात कर रही है, उस छोटे बच्चे की बात कर रही है, तो ये कलेक्टिव अनकॉन्शियस तो नहीं है, ये इसने अपने सबकॉन्शियस में टैप किया है। फ्रेंड्स हम सभी जानते हैं कि हमारी जो अब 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 हम इस बात को जानते हैं, एक्चुअली इतनी स्टडीज हो चुकी हैं कि हमारा सिर्फ कॉन्शियस नहीं है, हमारा एक सबकॉन्शियस भी है। तो वो जो सबकॉन्शियस है उसमें हमारी सारी पास्ट की मेमोरीज रहती हैं, सभी लाइफ टाइम्स की। सो, उसमें टैप करते हैं जो जो लोग हिप्नोसिस करते हैं, पास्ट लाइफ रिग्रेशन करते हैं, वो उसमें टैप करते हैं, उस लेयर में, उस तल में टैप करते हैं।
सो डॉक्टर को लगता है कि अच्छा मे बी ये अपनी अपनी you know बहुत टाइम तक वो इस बात पे डिबेट करते कि हो क्या रहा है। सो, क्या ये अपनी सबकॉन्शियस में टैप कर रही है, क्या क्या कलेक्टिव अनकॉन्शियस में, या कहाँ पे टैप कर रही है? डॉक्टर वाज वंडरिंग। सो पर कोई बात नहीं, उन्होंने अपना थोड़ा समझने की कोशिश करी और उसके बाद वो नेक्स्ट स्लाइड नेक्स्ट सेशन में कैथरीन दोबारा आती है फ्रेंड्स, और कैथरीन बताती है कि उसके जो सिम्टम्स थे, जो उसको डर था इतना ज़्यादा चोकिंग का, ड्राउनिंग का, डूब जाने का डर था, वो डर बहुत कम हो गया था। And doctor was left thinking कि हो क्या रहा है, वो जो डर जो जो मुझे की इंसिडेंट लग रहा था उसकी लाइफ का, वो तो नहीं निकला, वो था लेकिन उससे भी पीछे की मेमोरीज हैं जिसमें ये टैप कर रही है। सो अगेन डॉक्टर ने उसको फिर से रिग्रेस किया और वो रिग्रेशन में इमीडिएटली अपने एरोंडा के ही लाइफ में पहुंच गई। और यहाँ पर जाकर वो क्या देखती है कि एरोंडा अपना कुछ you know एक डोमेस्टिक सीन देखती है, एक कार्ट को देखती है, एक हॉर्स को देखती है, और क्या देखती है कि उसके फादर उसको उठाने आते हैं। एरोंडा इस समय एक बेबी है। सो एरोंडा के एरोंडा अपने फादर को हग करती है, तो उसके फादर भी उसको बहुत प्यार से हग करते हैं। तो वो उसको पूछते हैं कि कौन है ये, कौन है ये तुम्हारे father? She says doctor Ed. Doctor Ed friends वही डॉक्टर हैं जिन्होंने इस जन्म में कैथरीन को बार बार बोल रहा है कि डॉक्टर वाइज के पास जाओ, वो तुम्हारी मदद करेंगे, डॉक्टर वाइज के पास जाओ। वो उस जन्म में कैथरीन के पिता थे। और कई कई इस तरह से राज खुलने लग गए। कैथरीन ने और भी बहुत सारी लाइफ टाइम्स में टैप किया। कैथरीन ने डॉक्टर को बताया कि उसने 86 लाइफ टाइम्स ली हैं अर्थ पर, और बहुत अलग अलग रोल्स में उसने अपीयर किया है कई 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 अलग अलग लोगों के साथ। अब डॉक्टर वाइज को ये कॉन्सेप्ट डॉक्टर वाइज ने अपनी मेडिकल प्रैक्टिस में तो पढ़ा नहीं था कि कौन सा कॉन्सेप्ट है रीइंकार्नेशन का, कि हमारी we are the same soul taking many different births. तो वो जब जो कुछ दिन के लिए वो स्टडी करते हैं, अपनी पुरानी बुक्स में जाते हैं और उनको रीइंकार्नेशन मिलती है, बुद्धिस्ट लिटरेचर में मिलती है उनको, हिंदुइज्म में मिलती है, सभी में उनको रीइंकार्नेशन के बारे में पता चलता है। तो उनका बहुत एनलार्ज हो गया उनका जो पर्सपेक्टिव था, और जो कैथरीन की प्रॉब्लम्स थी की अंडरस्टैंडिंग थी वो बहुत एनलार्ज हो गई थी। सो कैथरीन ने उनके साथ कई रिग्रेशंस किए और हर रिग्रेशन के बाद कैथरीन चमकती हुई आती थी। She had begun to glow. वो इतनी अट्रैक्टिव होती जा रही थी कैथरीन, वो एज इट इज़ बहुत अट्रैक्टिव वुमन थी देखने में, लेकिन अब उसकी पर्सनैलिटी इतनी अट्रैक्टिव होती जा रही थी कि लोग जो पहले जिस कैथरीन की तरफ देखते भी नहीं थे, जो अकेली बैठकर कैंटीन में खाना खा रही होती थी and nobody would notice her, वो कैथरीन अब एक एक मैग्नेटिज्म आ गया उसकी पर्सनैलिटी में, लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगे ज़बरदस्त। सो, उनसे डॉक्टर ने उससे पूछा, जब वो एक बार अपनी सुपर कॉन्शियस स्टेट में थी, तो डॉक्टर ने उससे पूछा कि आ, तुम इतनी अट्रैक्टिव क्यों होती जा रही हो लोगों को?
और तो उसने डॉक्टर से कहा कि मैंने अपने बहुत सारे फियर्स शेड कर दिए हैं, इसलिए मैं अट्रैक्टिव होती जा रही हूँ। इसी तरह से फ्रेंड्स कैथरीन के बहुत सारे सेशंस हुए और हर सेशन के बाद उसकी लाइफ की क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त होती जा रही थी। कैथरीन ने अपने जो करंट लवर हैं इस लाइफ टाइम में वो स्टुअर्ट से प्यार करती हैं। डॉक्टर स्टुअर्ट एक मैरिड मैन हैं, वो जूइश हैं, उनके बच्चे हैं और कैथरीन उनसे बहुत प्यार करती है। उन दोनों के बीच का अट्रैक्शन बहुत ज़बरदस्त है, उनकी केमिस्ट्री जैसे एक्सप्लोजिव केमिस्ट्री है दोनों की, लेकिन उनके रिलेशनशिप में बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हैं। सो, एक लाइफ टाइम में डॉक्टर वाइज उसको रिग्रेस करते हैं तो वो देखते हैं कि she is a man और उसका नाम था जोहान। सो, जोहान एक सी पोर्ट पर काम करता है और वहाँ पे वो भाले हैं, ऐसे बहुत सारे लड़ने के जो हैं वेपन्स बहुत सारे हैं। सो, एक वॉर टाइप चल रहा है और जहान को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा वॉर, वो पर फिर भी करना पड़ रहा है उसको वॉर। लास्ट सीन में वो क्या देखता है कि उसका एनिमी उसका गला काटता है और गला कटने से पहले वो पीछे उसकी नज़र जाती है कि एनिमी है कौन जिसने मेरा गला पकड़ा हुआ है। फ्रेंड्स, वो और कोई नहीं थे, डॉक्टर स्टुअर्ट थे, जिनसे वो इस लाइफ टाइम में बहुत प्यार करती है और जिनके साथ, लेकिन उसकी रिलेशनशिप उनके साथ काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है। ऐसा है कि जैसे उन्होंने उसको अपनी ग्रिप में रखा हुआ है, उसको डरा कर रखा हुआ है, उसको you know मतलब कि एक जैसे एक एन्चैंटेड नहीं होता कोई इंसान, उस तरह से वो डॉक्टर स्टुअर्ट के प्रति एन्चैंटेड थी। सो डॉक्टर स्टुअर्ट और कई लाइफ टाइम्स में भी आए, नज़र आए, सिर्फ इसी लाइफ टाइम में नहीं और कई लाइफ टाइम्स में भी नज़र आए। इस लाइफ टाइम में एनिमी के रूप में और और भी कई लाइफ टाइम्स में आए। इनफैक्ट डॉक्टर वाइज भी जो थे, उन्होंने उन्होंने कैथरीन से पूछा कि क्या मैं हूँ तुम्हारे साथ किसी लाइफ टाइम में? तो कैथरीन ने कहा जी हाँ, आप मेरे साथ हैं। उन्होंने कहा अच्छा बताओ मैं क्या हूँ, मैं मेरा तुम्हारा क्या रिलेशनशिप है? वो कहती है आप मेरे टीचर हैं और आप आ, मुझे बहुत कुछ सिखाते हैं, आप आप आपके पास बहुत लोग आ, कुछ कुछ सीखने आते हैं, आप कुछ अलग अलग शेप्स लेकर उनको सिखाते हैं, आपके पास बहुत लोग सीखने आते हैं। सो डॉक्टर वाइज का फ्रेंड्स ये रोल इस लाइफ टाइम में भी है, जहां पर कैथरीन को अपनी पास्ट का रिकॉल हो रहा है और लेकिन डॉक्टर वाइज को सिर्फ कैथरीन का कैथरीन की हीलिंग से ही केस बियॉन्ड चला गया था। कैथरीन की हीलिंग तो हो ही रही थी, लेकिन फ्रेंड्स एक रिग्रेशन में ऐसा हुआ कि आ, आ, उसने अपने आप को देखा, कैथरीन ने देखा, फिर उसके बाद इमीडिएटली बाद उसकी डेथ हो जाती है, उसकी बॉडी ऊपर फ्लोट करके चली जाती है। और अब जब कैथरीन बोलती है इन बिटवीन लाइफ स्टेज में, एक लाइफ और दूसरी लाइफ के जो बीच की जो स्टेज है हमारी, that is called in between life stage. तो उन उस इन बिटवीन लाइफ स्टेज में कैथरीन की आवाज़ बदल जाती है, उसकी आवाज़ की क्वालिटी चेंज हो जाती है। वो कैथरीन की आवाज़ नहीं थी।
और ये आवाज़ कैथरीन कैथरीन के थ्रू क्या बोलती है कि डॉक्टर वाइज को उन्हीं के पास्ट के बारे में बताती है। डॉक्टर वाइज को कहते हैं कि the masters are here, masters हैं यहाँ पर, मास्टर्स हैं और मास्टर्स आप आपके पिता भी हैं यहाँ पर। डॉक्टर वाइज के पिता का कुछ ही समय पहले हार्ट अटैक से डेथ हुआ था। सो, वो कहते हैं आपके पिता भी हैं यहाँ पर और आपका बेटा भी है, और आपका बेटा जो है उसकी उसके भी हार्ट में प्रॉब्लम थी, उसका हार्ट एक चिकन के जैसा था, उल्टा था उसका हार्ट, और वो आपके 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 जीवन में इसलिए आया क्योंकि वो आपको बहुत प्यार करता था। अपने पेरेंट्स का कर्जा उतारने के लिए ये बच्चा आया था और ये बहुत एडवांस्ड सोल है। फ्रेंड्स, डॉक्टर वाइज के पसीने छूट जाते हैं। ये बात कैथरीन को बिल्कुल मालूम नहीं थी कि डॉक्टर वाइज के 23 डे ओल्ड बेटे की डेथ हुई थी एक रेयर हार्ट डिसीज से, एंड जिसमें उसका हार्ट लिटरली उल्टा था, उसका जो सर्किटरी थी वो उल्टी थी। सो, वो बहुत शॉक्ड रह जाते हैं कि ये क्या हो रहा है मेरे, और ये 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 फैक्ट्स किसी को भी नहीं मालूम थे, सिर्फ उन्हीं लोगों को मालूम थे जो कि बहुत ही इंटीमेट सर्कल में थे डॉक्टर वाइज के। डॉक्टर वाइज ने अपनी पर्सनल लाइफ में और अपने प्रोफेशनल लाइफ में एक एक लाइन ड्रॉ करके रखी हुई थी। उन्होंने अपने अपनी पर्सनल लाइफ किसी अपने पेशेंट के साथ डिस्कस नहीं की और कैथरीन के साथ भी डिस्कस नहीं की थी उन्होंने। सो डॉक्टर वाइज अपनी you know ठंडे, बिल्कुल ठंडे पड़ गए और सोच रहे हैं अपने क्लिनिक में बैठकर कि ये क्या हो रहा है, ये कौन बोल रहा है। पूछते हैं कि ये तुम्हारे थ्रू कौन बोलता है? वो कहती है मास्टर्स बोलते हैं। वो पूछते हैं मास्टर्स कौन है? मास्टर्स हाईली एडवांस्ड सोल्स हैं जो बॉडी में नहीं है, जो फिजिकल बॉडी में नहीं है। फ्रेंड्स, मास्टर्स कैथरीन के थ्रू कम्युनिकेट कर रहे थे। बहुत सारी पास्ट लाइफ्स तो देखी ही कैथरीन ने। एक पास्ट लाइफ में घर जल रहा है जिसमें कि वो कॉटअप है, एक पास्ट लाइफ में डूब रही है, एक पास्ट लाइफ उसके लिए और बहुत सिग्निफिकेंट थी फ्रेंड्स, और उसमें वो बहुत बीमार थी और उसको अलग कर दिया गया था। बहुत जो बहुत बीमार लोग थे उन सबको अलग कर दिया गया था और अलग कर दिया गया था जब उसको जब उनका डेथ का समय आता था तो उनको ले जाकर एक केव में छोड़ाते थे और केव का डोर बंद कर देते थे। अब हुआ क्या कैथरीन के केस में कि उसका अंत समय आया, उसको उस केव में लेकर जाया गया, लेकिन उसकी उसकी डेथ होने से पहले ही केव के दरवाजे को, केव को बंद कर दिया गया एक बड़े पत्थर के साथ। सो जो उसके लास्ट मोमेंट्स थे वो बहुत ट्रॉमेटिक थे, बहुत डर के थे। उसको सांस भी नहीं आ रही थी, उसको बहुत डर लग रहा था, पूरा अंधेरा था। और ये फ्रेंड्स, ये ये राज था उसकी फियर ऑफ डार्क का। उसको जो इतने इतने नाइटमेयर्स आते थे, जो इतने बुरे बुरे सपने आते थे, वो, वो उसकी लाइफ पास्ट लाइफ टाइम्स में ही उनके सीड्स थे। सो डॉक्टर वाइज ने ये नोटिस किया कि अब कैथरीन ना सिर्फ अपनी पास्ट लाइफ को तो देखती ही देखती है, उसके पास्ट इश्यूज तो रिजॉल्व हो ही रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ वो मास्टर्स को भी चैनल कर रही है, चैनलिंग द मास्टर्स ऑल्सो, जो कि बहुत हाईली इवॉल्व सोल्स हैं।
और इन्हीं मास्टर्स में से एक ने बताया इनको, एक ने बताया डॉक्टर वाइज को कि हाँ तुम्हारा बेटा जो है वो तुम, वो भी यहाँ पर है, तुम्हारे पिता भी अभी यहाँ पर हैं। तो फ्रेंड्स कैसा लगा होगा डॉक्टर वाइज को? डॉक्टर वाइज लिखते हैं कि उनको बहुत ओवरफ्लो ऑफ लव हुआ अपने पिता के प्रति, अपने उस बेटे के प्रति, 23 डेज का जो बेटा था जिसकी डेथ हो गई थी, और दोनों हस्बैंड वाइफ बहुत एक स्टेट ऑफ डिप्रेशन में चले गए थे। कभी उन्होंने इस पर्सपेक्टिव से तो शायद सोचा ही नहीं होगा कि ये बच्चा हमारे डेट्स को उतारने के लिए आया हुआ है, हमारे कर्जे हटाने के लिए आया हुआ है। ये तो फ्रेंड्स उस डॉक्टर डॉक्टर के बिल्कुल दिमाग में नहीं आया होगा, डॉक्टर वाइज के। लेकिन कैथरीन की बात सुनकर उनको एक बहुत प्यार उमड़ा, जैसे होता है ना अपने फादर के प्रति, अपने उस अन अपने उस डेड बेटे के प्रति उनको बहुत प्यार उमड़ा। और वो अपनी जो अपनी जो करंट फैमिली है, अपनी वाइफ और अपने दो बच्चों के बारे में सोच रहे हैं इस पॉइंट पे कि क्या मैं इनको पहले भी जानता हूँ, क्या हम पहले भी एक साथ रहे हैं। So you know that fills his heart with a lot of love. और टेक्स्ट में एक पॉइंट पर डॉक्टर वाइज की बेटी, छोटी सी बेटी दौड़ कर आती है उनके पास और उनको उनकी लेग्स को पकड़ के खड़ी हो जाती है और बोलती है daddy I have loved you for forty thousand years. और डॉक्टर वाइज सिर्फ स्माइल करते हैं। वो अब अब मतलब ये बात अब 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 उनके लिए उस, इस बात का बिल्कुल मतलब ही चेंज हो चुका है। जो छोटे बच्चे की एक इनोसेंट सा कमेंट था that daddy I have loved you for four thousand या फोर्टी थाउजेंड ईयर्स, और वो कमेंट अब डॉक्टर वाइज के लिए एक बहुत अलग पर्सपेक्टिव ले आता है। सो फ्रेंड्स अब क्या होता है कि अब कैथरीन अपनी लाइफ तो देख लेती है, उसकी काली उसके इश्यूज काफ़ी हद तक रिजॉल्व हो चुके हैं, लेकिन अब डॉक्टर वाइज की भूख बढ़ गई है। अब वो कैथरीन की पास्ट लाइफ तो सुनते ही सुनते हैं, लेकिन मास्टर्स की वेट करते हैं, मास्टर्स कब आएंगे, क्योंकि ये जो विजडम कैथरीन दे रही थी फ्रेंड्स, ये कैथरीन के बस की बात ही नहीं थी। इतनी वाइज बातें करना और सोचना, that was beyond Catherine's capabilities. In fact बड़े मजे की बात यह है कि जब रिग्रेशन के बाद वो कैथरीन को उसके टेप सुनाते हैं कि देखो अभी क्या होगा, अभी तुम क्या बोल रही हो, वो इंटरेस्टेड ही नहीं होते, she is just not interested. लेकिन जब वो ट्रांस में चली जाती है तो वो ऐसी बड़ी बड़ी बातें करने लग जाती है जो उसकी उसकी कैपेबिलिटी के बियॉन्ड है। मास्टर्स कई मैसेजेस देते हैं जो कि डॉक्टर वाइज के लिए हैं, through Catherine to doctor Weiss. So doctor Weiss को मास्टर्स मैसेज देते हैं कि तुम्हें ह्यूमैनिटी का फियर को रिमूव करना है। ह्यूमैनिटी फियर से ग्रस्त है and that is the fear of death. जितना भी किसी के पास पैसा हो, जितनी भी किसी के पास पावर हो, फियर ऑफ डेथ नहीं जाता। तुमको उस लेवल पर काम करना है जहां पर कि हम हम उस बॉडी के बियॉन्ड है, हमको ये अंडरस्टैंडिंग है that we are not the body. तो तुमको उस लेवल पर काम करना है। डॉक्टर वाइज फ्रेंड्स उसी लेवल पर काम करते थे। एक तो आपका कॉन्शियस है, लेकिन doctor Weiss was working on the subconscious. So वो सबकॉन्शियस पर काम कर रहे थे और मास्टर्स मास्टर्स का भी यही मैसेज था कि तुमको उस लेवल तक जाना है जहां पर इनको अपनी बॉडी का कंसर्न ना हो, तब इनको अपनी अपनी रियलिटी पता चलेगी।
फ्रेंड्स, ये कितनी, कितना बड़ा स्पिरिचुअल ट्रूथ है कि हम अपनी रियलिटी को भूल चुके हैं। एक और इंस्टेंस में मास्टर्स बताते हैं उनको कि जैसे डॉक्टर वाइज पूछते हैं कि आप कहते हैं हम सब एक हैं, हम सब बराबर हैं, कितना डिफरेंस है हम लोगों में, हमारी कैपेबिलिटीज़ में कितना डिफरेंस है, फाइनेंशियली हम लोगों में कितना डिफरेंस है, आप कहते हैं हम सब एक हैं। तो मास्टर्स उनको एग्जाम्पल देते हैं एक डायमंड का, एक डायमंड जिसके ऊपर बहुत सारी लेयर्स चढ़ गई हैं मिट्टी की। कुछ लोगों ने मिट्टी की काफ़ी सारी लेयर्स हटा ली हैं और कुछ लोगों ने बिल्कुल उन लेयर्स पर बहुत कम काम किया है, लेकिन अल्टीमेटली सभी वो ब्यूटीफुल डायमंड है, ब्यूटीफुल स्पार्कलिंग डायमंड है। ऐसे फ्रेंड्स मास्टर्स उनको बहुत सारे मैसेजेस देते हैं। एक पोएट मास्टर आते हैं जो उनको बहुत सुंदर मैसेज देते हैं कि ह्यूमैनिटी हर चीज़ को डिस्ट्रॉय कर रही है, जो बाकी जितने भी बीइंग्स हैं वो हार्मनी में रहते हैं, एक दूसरे के साथ प्यार से रहते हैं, बीस्ट्स हार्मनी में रहते हैं एक दूसरे के साथ, प्लांट किंगडम हार्मनी में रहते हैं एक दूसरे के साथ, सिर्फ एक ह्यूमंस ही हैं जो खुद को भी डिस्ट्रॉय कर रहे हैं और अर्थ को भी डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। डॉक्टर वाइज उस पोएट मास्टर से पूछते हैं कि क्या हम इसको अंडू नहीं कर सकते, हम क्या कर सकते हैं? वो कहते हैं कि एक एक पर्सन के पास जाना तो तुम्हारे बस का नहीं है। तो डॉक्टर वाइज पूछते हैं फिर हम क्या कर सकते हैं, इस फिर क्या होगा? तो डॉक्टर वाइज को उन मास्टर का जवाब मिलता है कि होगा, ये सब ठीक होगा, लेकिन एक अलग लेवल पर होगा। फ्रेंड्स, आज इस बात को पढ़कर तो it gives me goosebumps. हमने कितनी बार इस बात के बारे में बात करी है, ये बात सुनी है कि अर्थ ने फिफ्थ डिमेंशन में एंटर कर लिया और अब चीज़ें चेंज हो रही हैं। सो, वही बात शायद वो मास्टर बता रहे थे कई साल पहले कि एक अलग लेवल पर होगा, तुम्हारी लाइफ जैसी है वैसी नहीं होगी, उस लेवल पर नहीं होगी। शायद मास्टर्स ये इंडिकेट कर रहे थे कि हम सब फाइव डी में जाने वाले हैं और उस लेवल से अब चीज़ें ऑपरेट होंगी। सो फ्रेंड्स, इस तरह से एक नया जीवन शुरू होता है, ना सिर्फ कैथरीन के लिए, डॉक्टर वाइज के लिए भी। डॉक्टर वाइज भी बहुत साइकिक हो जाते हैं, उनको गुस्सा आना कम हो जाता है, उनका मृत्यु का डर खत्म हो जाता है। वो अपने बेटे के साथ एक फुटबॉल मैच देखने जा रहे थे और उनके आगे एक व्हीकल फंसा हुआ था। नॉर्मली वो बहुत इरिटेट हो जाते हैं क्योंकि मैच मिस हो रहा था, आधा मैच शायद शायद मिस हो ही जाता। सो, बट उन्होंने वो बिल्कुल भी आ, उन्होंने रिएक्ट नहीं किया। हर चीज़ के प्रति वो बिल्कुल एक भाव होता है ना सरेंडर का कि okay that's okay, what what can not be cured must be endured, जिसको आप ठीक नहीं कर सकते उसको बर्दाश्त करना सीखिए। सो अर्ली उन्होंने उन्होंने ये बात बताई कि मेरी नेक में कोई टेंशन नहीं थी, मेरे शोल्डर में कोई टेंशन नहीं थी। यही दो एरियाज हैं फ्रेंड्स जहाँ हम मोस्टली अपनी टेंशन्स को स्टोर करते हैं। सो डॉक्टर वाइस को कोई टेंशन नहीं थी, उनका जीवन भी बदल रहा था। उनके उनका अपने बच्चों के साथ, अपनी वाइफ के साथ रिलेशन बहुत ब्यूटीफुल हो रहा था और लाइफ में उनका क्या रोल है उनको ये भी समझ आ रहा था।
फ्रेंड्स, कैथरीन के साथ ये सेशंस बहुत समय चले और अल्टीमेटली कैथरीन को और डॉक्टर वाइज दोनों को ये लगा कि हाँ अब हमारी सेशंस हो गए हैं। और जो ला कुछ जो लास्ट के कुछ सेशंस थे उसमें मास्टर्स ये मैसेज भी दे रहे थे कि ये मैसेजेस तुम्हारे लिए हैं, कैथरीन के लिए नहीं है ये। कैथरीन की, तुम्हारा रोल कैथरीन की लाइफ में था उसको सिखाना, और वो तुम कैथरीन खुद बोलते हैं कि वो आप कर चुके हैं, आप मुझे सिखा चुके हैं। तो इस तरह से डॉक्टर वाइज उसकी लाइफ उसकी लाइफ में एक कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन लाने में सक्सेसफुल होते हैं, ना सिर्फ उसकी, उनकी अपनी भी। और फ्रेंड्स ये ना एक एक मैजिक के जैसे है, जैसे एक लाइट वर्कर दूसरे को टच करता है, दूसरे तीसरे को टच करता है और सभी के अंदर की लाइट जल जाती है। सो सिमिलरली डॉक्टर वाइज और उनकी वाइफ और उनके बच्चे और उनके आसपास जितने भी लोग थे उस पीस को फील कर सकते थे। They could feel that presence of peace in his life. ना मृत्यु का डर, ना कोई शंका, तो आपके आपके आप कितना खूबसूरती से क्या रेडिएट करेंगे, आप आप खुद ही सोचिए। सो डॉक्टर वाइज ने बहुत सारा पीस रेडिएट करना शुरू कर दिया। बहुत साइकिक हो चुके थे वो भी। कैथरीन तो साइकिक हो ही गई थी। कैथरीन को भी एक, एक बार क्या हुआ, कैथरीन को एक हॉर्स रेस में जाकर हमेशा वो उसी हॉर्स पर पिक करती जो कि जीतता। सो, उसने बहुत सारा पैसा जीता उस रेस में। उसने अपने फादर को ही शो करना था दैट उसके पास साइकिक एबिलिटीज आ गई हैं। तो हर बार उसने वही हॉर्स पिक किया जो कि फर्स्ट आता था और उसको बहुत सारा पैसा मिले। लेकिन उसके पास ये अंडरस्टैंडिंग भी आ गई थी कि ये पैसा, इस पैसे पर मेरा हक नहीं है। और जब पहला पुअर पर्सन उसको स्ट्रीट पर दिखता है वो उसको वो सारा पैसा दे देती है। कितना फ्रेंड्स, कितना पर्सपेक्टिव बदल जाता है जब स्पिरिचुअलिटी आपकी लाइफ में आ जाती है। आप बियॉन्ड देख सकते हो, पैसे के बियॉन्ड देख सकते हो, पावर के। सो कैथरीन का और डॉक्टर वाइज का ये सफ़र बहुत सुंदर रहा। डॉक्टर वाइज ने एक बार सुबह सुबह 3:36 पर उनको ये कैथरीन की विजन दिखाई दी, जिसमें उनको कैथरीन का फेस दिखाई दिया और ऐसा दिखाई दिया कि जैसे कैथरीन को उनकी मदद की ज़रूरत हो। कैथरीन से वो सुबह लेटर इन द डे उनसे उससे पूछते हैं कि क्या क्या कोई प्रॉब्लम थी, तो उसने कहा हाँ 3:30 पे मैं एक नाइटमेयर के साथ उठी थी। Almost at the same time ये दोनों उठे थे और almost in the same physical mental condition के साथ उठे थे। सो, इस तरह से दोनों ही बहुत साइकिक हो गए थे। और कैथरीन ने अपना uh, एक बार कैथरीन को बहुत क्यूरियोसिटी हुई, वो जानना चाहती थी कि एक साइकिक थी वहाँ पे, तो वो जानना चाहती थी कि मेरी पास्ट लाइफ्स क्या हैं। उसने पढ़ा था, उसको पता था, but she still she was curious. तो उस साइकिक ने एग्जैक्टली वही पास्ट लाइफ्स बताई जो डॉक्टर वाइज के साथ उसने अपने सेशंस में जानी थी। सो, कैथरीन का यहाँ पर सफ़र डॉक्टर वाइज के साथ ख़त्म होता है। कैथरीन रेडिएंट हो गई, ब्राइट हो गई और वो लोगों को काउंसिल करने लग गई डेथ के बारे में। डॉक्टर वाइज की वाइफ थी कैरोल, और कैरोल का जो मदर थी वो from she was dying from cancer.
सो, उनकी माँ से जाकर उन, उसने बात करी और उनको समझाया कि डेथ से कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, ये एक जैसे एक प्रोसेस ऑफ शेडिंग है। मास्टर्स भी बोलते हैं कि डेथ से क्या डरना, पहले आपने अपनी बेबी बॉडी को शेड किया, फिर आपने अपनी टीनेज बॉडी को शेड किया, फिर आपने अपनी यंग बॉडी को शेड किया, तो ये ऑलवेज शेडिंग बॉडीज, तो इतना डर क्यों, इतना डेथ का डर क्यों? सो, कैथरीन ने उनको बहुत ब्यूटीफुली काउंसिल किया और वो बहुत पीसफुली पास अवे कर पाई। डॉक्टर वाइज को भी ये लगने लगा कि वो भी चेंज हो चुके हैं, वो भी अपने पेशेंट्स को इस बारे में अवेयरनेस देना शुरू कर चुके हैं, डेथ के बारे में, डेथ के बाद की अवेयरनेस के बारे में बात करना लग बात करने लग गए थे। और फ्रेंड्स, अंत में वो हमें ये बताते हैं कि वो बहुत इंट्यूटिव हो गए, उनको ऐसे ड्रीम्स आने लग गए जिसमें कि उनको अलग अलग तरह के ड्रीम्स आने लगे। उसमें एक उसमें उनका एक टीचर था ड्रीम्स में, फिलो करके, फिलो उनका नाम था, और वो उनके साथ उनसे बहुत उनकी डिस्कशंस होती थी। एक बार उन्होंने ये देखा कि वो साइकाइट्रिस्ट्स को एड्रेस करें, एक हॉल था साइकाइट्रिस्ट से भरा हुआ, वो खड़े हुए हैं स्टेज पर और वो सभी साइकाइट्रिस्ट को समझा रहे हैं कि हमको ये याद रखना है, हमको याद रखना है कि हमें अपने पेशेंट से बात करनी है, हमको बहुत बहुत टेक्निकल चीज़ों में पढ़ने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, टेक्निक में या इंस्ट या इंस्ट्रूमेंट्स या रिकॉर्ड्स और उनके टेस्ट में अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हमको अपना रोल याद रखना है एज अ हीलर। हम हीलर्स हैं, हमें अपना लॉन्ग फॉरगॉटन रोल याद करना है, doctor as a healer. So हमको अपने पेशेंट से बात करनी है, उनको होप देना है, उनमें उनमें जो जो होप अवेकन करना है उनमें। सो, ये उन्होंने अपना पूरा ड्रीम सीक्वेंस डिस्क्राइब किया जो कि जिसमें कि वो सभी साइकाइट्रिस्ट्स को से बात कर रहे थे, उनको उनके सामने खड़े हुए, स्टेज पर खड़े हुए थे। इस तरह से उनको बहुत सारे इंट्यूशंस भी आने लग गए। Uh, कोई कोई गाना आ जाता था, कभी कोई वर्ड आ जाता था जिससे कि उनकी करंट प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाता था। तो बहुत साइकिक हो चुके थे, वो बहुत इंट्यूटिव हो चुके थे और उन्होंने अपने जीवन का लार्जर पर्पस समझ लिया था कि वो यहाँ पर ये ये बुक्स जो उन्होंने जो हमें दी हैं वो इन बुक्स को लिखने आए थे और लोगों को हील करने आए थे। फ्रेंड्स, क्या ये आसान था डॉक्टर वाइज के लिए इस बुक को लिखना? उस समय में जब लोग ऐसी बातें नहीं कर रहे थे, बिल्कुल भी आसान नहीं था। डॉक्टर वाइज इस बुक में खुद बताते हैं हमें कि मुझे चार साल लगे इस बुक को लिखने में। मुझे डर लगता था लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, मेडिकल कम्युनिटी मेरा मजाक उड़ाएगी, मेरे फ्रेंड्स क्या कहेंगे। मुझे चार साल लग गए ये डिसीजन लेने में कि मैं ये किताब लिखूं। और friends, aren't we thankful to doctor Weiss? हम नतमस्तक हैं उनके आगे कि उन्होंने हमारे हमें इतनी सुंदर ज्ञान दिया और इतनी सुंदर बुक दी जो कि फॉर जनरेशन ये तो एक गिफ्ट है फ्रेंड्स। एक जो इस लेवल की जो बुक है वो आपकी कई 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 जनरेशन्स की लाइफ को टच करती है। सो डॉक्टर वाइज ने कैसे डिसीजन लिया फिर इस बुक को लिखने का? uh, उन्होंने इस बुक को नहाते टाइम उनको आया कि मुझे अब ये बुक लिखनी ही लिखनी है। बहुत स्ट्रॉन्ग अर्ज फील हुई that I have to write this book.
और नहाते नहाते फ्रेंड्स, ये इनसाइट्स मैं आपके साथ, you know, I am just sharing this with you कि ये इनसाइट्स आपको मिलते हैं क्यों? क्योंकि आप उस समय एक जीरो स्टेट में होते हो। जीरो स्टेट में होते हैं आप तो आपको यूनिवर्स के मैसेजेस मिलना स्टार्ट हो जाते हैं। सो, उनको ये बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज मिला था that you have to write this book. ये शायद कहीं ना कहीं उनका सोल पर्पस के साथ टाइड था और उन्होंने इसको फुल जस्टिस किया है। इतनी खूबसूरत किताब उन्होंने हम सभी तक पहुंचाई, हम उनके बहुत बहुत आभारी हैं। एंड you know मतलब कितनी लाइफ्स को उन्होंने टच किया है। We are so extremely thankful to Doctor Weiss and to Catherine also, जिसने अपनी स्टोरी हम सभी के साथ शेयर करी। फ्रेंड्स, सो, मुझे उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। मुझे बहुत पसंद, मुझे बहुत मज़ा आया आपके साथ ये वीडियो शेयर करने में। और मैं आप सभी से अनुरोध करूंगी कि आप pmc hindi को सब्सक्राइब कीजिए और इन अमेजिंग वीडियोस और इन अमेजिंग प्रोग्राम्स के साथ हमें रोज़ मिलिए। बहुत बहुत धन्यवाद friends. Love and light to all of you.